ऐसे ही एक एक छोटी सी कहानी सुनाते हैं आपको, क्योंकि टाइम ऐसा होता है ना थोड़ा। वैसे तो ज़्यादातर सब जागृत ही हैं, लेकिन फिर भी एक हंसी की कहानी सुनाते हैं कि एक बार एक ब्राह्मण था, उसे पास के गांव में कथा करने के लिए जाना था। तो उसने अपनी पत्नी को कहा कि मुझे रास्ते का भोजन दे देना, हो सकता है देरी हो जाएगी। तो उसने दे दिया। अब रास्ते में वो ब्राह्मण भोजन करने बैठा एक पेड़ के नीचे, तो वहाँ पक्षी बैठा था। तो वो पक्षी ने उसके खाने पर बीट कर दी उसी समय। अभी तो उसने खाना शुरू भी नहीं किया था, पक्षी की बीट पड़ गई। अब वो तो ब्राह्मण था ना, तो उनके लिए तो खाना अशुद्ध हो गया। तो उसने वो खाना छोड़ दिया और फिर मन खराब हो गया उसका। तो उसने सोचा आज नहीं जाता हूँ मैं, बाद में जाएंगे। वो वापस घर लौट आया। तो पत्नी ने सोचा ये दूसरे गांव में कथा करने गए, इतना जल्दी कैसे आ गए। तो पूछते हैं, हाँ, क्यों आप इतनी जल्दी आ गए, आप तो दूसरे गांव गए थे, क्या हुआ? तो उन्होंने नहीं बताया, हाँ, उस, क्योंकि उसको पता था अपनी पत्नी का स्वभाव कि अगर इसको मैंने बताया तो ये क्या करने वाली है, सारे गांव में ये फैल जाएगा। लेकिन उसने बहुत जोर डाला, हाँ, पूछती रही पूछती रही, तो आखिर हार के उन्होंने कह दिया उसको कि ऐसे था, जब मैं खाना खाने बैठा तो पेड़ पर पक्षी था, उसने खाने में बीट कर दी, तो इसीलिए मेरा मन खराब हो गया और मैं वापस आ गया। लेकिन तू ये बात किसी को कहना नहीं। तो उसने कहा मैं क्यों कहूँगी, सीधी सी बात है, मैं क्यों कहूँगी। अब दूसरे दिन वो गई कुएं में पानी भरने, तो चार औरतें मिली उसको, तो भूल गई, आदत थी उसकी, संस्कार ऐसे काम करते हैं ना, थोड़ी याद रहता है कि मुझे ये करना है नहीं करना। तो वहाँ उसने हाँ बड़े मज़े से वो सारी बात सुनाई उन चार औरतों को कि ऐसा हुआ और ऐसा हुआ। और अब जो बात सुनते हैं ना, वो सारी बात पूरी नहीं सुनते, कई लोग आधी आधी सुनते हैं, आधा कुछ और सोच रहे होते हैं, आधा सुन रहे होते हैं। तो उसमें से एक ने क्या सुना, पंडित जी के खाने में पक्षी गिर गया, पक्षी की बीट नहीं, क्या गिर गया, पक्षी गिर गया। फिर उसने चार औरतों से करी, तो उसने उसमें से एक ने क्या सुना, पंडित जी के मुंह में पक्षी चला गया। अब मुंह में पक्षी चला गया, उसने चार लोगों को सुनाई। अब उसने जब चार लोगों को सुनाई तो उसमें से एक ने क्या सुना, पंडित जी के मुंह में पक्षी चला गया। मुंह में चला गया कि बचाए, मतलब ये तो हो गया, पंडित जी के मुंह से पक्षी निकलते हैं।
अब पंडित जी के मुंह से पक्षी निकलते हैं, ये तो चमत्कार वाली बात हो गई। तो पंचायत तक पहुंची ये बात ना। पंचायत ने सोचा हमारे गांव में ऐसे पंडित रहते हैं जो ऐसा चमत्कार दिखाते हैं, मुंह से पक्षी निकालते हैं, ज़रूर ये चमत्कार पंचायत को देखना चाहिए। बुलावा आ गया। और फिर सोचा पंचायत में बुलावा क्यों आ गया? तो पंचायत में बुलावा आया माना मैंने कुछ किया है ऐसा। हाँ, तो थोड़ा सा भय लगने लगा मन में कि क्या बात है, पंचायत ने बुलाया है। तो गए वहाँ पंचायत में, तो पता लगाने की कोशिश की क्यों बुलाया गया है। तो पता चला कि चमत्कार दिखाना है, मुंह से पक्षी निकाल करके दिखाना है। अब वो पंडित जी सोचने लगे, पक्षी निकालना किसने कहा, ये कैसे ये बात पंचायत तक आई। हाँ, दिमाग चलने लगा। तो अब समझ में आया कि सारी करामात किसकी है, ये पत्नी की करामात है। <laughs> लेकिन अब क्या करें, अब पक्षी तो नहीं निकाल सकते। तो जब उनको कहा गया तो उन्होंने एक युक्ति सोची। उन्होंने कहा मैं पक्षी निकाल सकता हूँ ज़रूर, लेकिन जो पक्षी निकलते हुए देखेगा वो पक्षी बन जाएगा। सब चले गए उठ के, किसी को पक्षी थोड़ी बनना था। तो देखा अर्थ के अनर्थ हो जाते हैं। जब हम कोई बात को फैलाते हैं तो जब वो बात फैलती है तो क्या रूप लेती है वो, जो मूल बात होती है वो तो ख़त्म ही हो जाती है। और इसीलिए कहते हैं घर का भेदी लंका ढाए। हाँ, एक कहावत क्यों बनी हुई है, इसीलिए बनी हुई है। और इसीलिए कहते हैं समाने की शक्ति होनी चाहिए। इवन अपने परिवार में भी अगर हम हैं, हाँ, सास बहू की बात है या आपस में, हाँ, बच्चों की बात है, पति की बात है, तो हमारी बातें घर के बाहर बिल्कुल नहीं। ये सब व्यर्थ चिंतन में, पर चिंतन में आता है।